तुमने बनाया, तेरी यादों के पावन झील में बाबा।
ओम शांति। शिव बाबा हमारा माता पिता बंधु सखा साजन भी है तो सर्जन भी है। इसलिए भक्ति मार्ग में भी बाबा को वैद्यनाथ कहते हैं। कैसा वैद्य? जो आत्मा के जन्म जन्मांतर की बीमारियों को दूर भगा देता है, पूरा निर्विकारी बना देता है, आत्मा को इतना शक्तिशाली बना देता है जो कोई मन का और तन का रोग जन्म जन्मांतर तक मनुष्य आत्मा को छू भी नहीं सकता। तो ऐसा निरोगी केवल एक शिव बाबा अविनाशी सर्जन बनाता है। और इसी निर्विकारी स्थिति के आधार पर ही आत्मा विभिन्न प्राप्तियों से संपन्न बनती है। तो आज हम उस अविनाशी सर्जन से अविनाशी दवाई आत्माएं लेंगी बाबा के महावाक्यों द्वारा। तो आज है 16 दिसंबर 2023, बाबा के मधुर महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, अविनाशी सर्जन से कुछ भी छिपाना नहीं है। बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम सर्जन से कुछ भी छिपाएंगे तो फिर वो दवाई कैसे देंगे? कुछ छिपा लेंगे तो बीमारी रह जाएगी, अंदर कोई ना कोई विकार छिपा हुआ रह जाएगा। अवज्ञा हो तो क्षमा लेनी है, नहीं तो बोझ चढ़ता जाएगा, निंदक बन पड़ेंगे। हम्म? यदि कोई बाबा की आज्ञा की हम अवज्ञा कर देते हैं जाने अनजाने ना, अगर कोई अवज्ञा हो जाए तो बाबा से क्षमा ले लो, नहीं तो क्या होगा, बीमारी बढ़ती जाएगी और हम अपने कर्मों से बाबा की निंदा करा देंगे, फिर बोझ बढ़ जाएगा, है ना। प्रश्न है, सच्ची कमाई का आधार क्या है? उन्नति में विघ्न क्यों पड़ते हैं? उत्तर है, सच्ची कमाई का आधार पढ़ाई है। अगर पढ़ाई ठीक नहीं तो सच्ची कमाई कर नहीं सकते। उन्नति में विघ्न तब ही पड़ता जब संग ठीक नहीं। कहा भी जाता है, संग तारे कुसंग बोरे।
संग खराब होगा तो पढ़ेंगे नहीं, नापास हो जाएंगे। संग ही एक दो को रसातल में पहुंचा देता है। इसलिए संग दोष से तुम बच्चों को बहुत ही संभाल करनी है ना। बहुत ज़रूरी है सदा सच बाबा का संग रहे। और कोई भी यदि संग लगा, जिसे हम कहते हैं ना कुसंग लगा, तो कुसंग आत्मा को डुबो देगा। और अब तक हम यही करते आए, बाबा का ज्ञान नहीं था तो क्या किया, मनुष्य आत्माओं का संग लिया, तो आत्मा अवनति को प्राप्त होती रही। अब सत बाबा मिला है तो बस एक के संग में रहकर आत्मा को इस भव सागर से तरना है। आज का गीत है।
तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, लौटा जो दिया तूने, लौटा जो दिया तूने, चले जाएंगे जहां से हम, चले जाएंगे जहां से हम।
तू प्यार का सागर है, तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तेरी एक बूंद के प्यासे हम, तू प्यार का सागर है।
घायल मन का पागल पंछी उड़ने को बेकरार, उड़ने को बेकरार। पंख है कोमल, आंख है धुंधली, जाना है सागर पार, जाना है सागर पार। अब तू ही से समझा, अब तू ही से समझा, राह भूले थे कहाँ से हम, राह भूले थे कहाँ से हम।
ओम शांति। बेहद के बाप की महिमा बच्चे करते हैं। प्यार का सागर बाबा की महिमा है ना? यह है भक्ति मार्ग की महिमा। तुम सपूत बच्चे अभी सम्मुख में बाप की महिमा करते हो। भक्ति मार्ग में सम्मुख महिमा नहीं करते हैं, इनडायरेक्ट करते हैं। समझते हो बेहद का बाप आकर हमको ज्ञान दे स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं, क्योंकि ज्ञान का सागर वही है। प्यार का सागर भी है, ज्ञान का सागर भी है। गॉड में नॉलेज है। परमात्मा आत्मा में जैसे हमारे बुद्धि है, बुद्धि में ज्ञान है, वैसे परम पिता परमात्मा वो भी आत्मा है, उनमें नॉलेज है। उसको कहते हैं गॉडली नॉलेज। जो बाबा में ज्ञान है, वो जो ज्ञान हमें दे रहे हैं, ये ज्ञान है गॉडली नॉलेज। परम पिता परमात्मा नॉलेज देने वाला है। किसको? बच्चों को। जैसे तुम्हारी मम्मा पर गॉडेस ऑफ नॉलेज नाम रखा हुआ है, बाबा से ज्ञान लेकर मम्मा ने धारणा करी तो देखो नाम पड़ा गॉडेस ऑफ नॉलेज। तो जब वह जगत अम्बा गॉडेस ऑफ नॉलेज है तो उनके बच्चे, हम्म, तो उनके बच्चों में भी वही नॉलेज होगी, वही ज्ञान जो शिव बाबा ने सुनाया। गॉडेस ऑफ नॉलेज सरस्वती को गॉड नॉलेज देते हैं, परंतु किस द्वारा देते हैं, कैसे देते हैं बाबा? यह बड़ी ही समझने की बातें हैं। कैसे ज्ञान का सागर शिव बाबा ब्रह्मारथ द्वारा हमें ये ज्ञान सुनाते हैं। दुनिया नहीं जानती है कि जगत अम्बा कौन है, यह तो बच्चे जानते हैं। जगत अम्बा तो एक ही होगी। नाम बहुत दे दिए हैं, बहुत सारे नाम दिए हैं ना देवियों पर। मनुष्य तो यह जानते नहीं कि यह प्रजापिता ब्रह्मा की मुखवंशावली सरस्वती है। उनको नॉलेज देने वाला कौन है? गॉड फादर है। सृष्टि चक्र कैसे फिरता है, यह नॉलेज गॉड फादर देते हैं।
बाप ने नॉलेज दी बच्चों को, सरस्वती को कैसे मिली? कैसे मिली? जरूर प्रजापिता ब्रह्मा की मुखवंशावली है, तो परमपिता परमात्मा जो ज्ञान का सागर है, उसने इस मुख द्वारा सरस्वती को ज्ञान दिया होगा। वही ज्ञान फिर औरों को भी दिया होगा। हम्म, गॉड फादर पढ़ाते हैं तो जरूर गॉड फादर के बच्चे कौन हुए? मास्टर गॉड हुए ना। याद रखेंगे आज का टाइटल बाबा ने क्या दिया, हम सब कौन है? मास्टर गॉड है। पर कब बनेंगे? जब बाबा के ज्ञान को, गॉडली नॉलेज को पूर्ण रीति धारण करेंगे। इसलिए नाम रखा हुआ है गॉडेस ऑफ नॉलेज। बच्चे यह जानते हैं कि हम और हमारी मम्मा नॉलेज ले रही है ज्ञान सागर के द्वारा। एक बार फील भी करें ना इस बात को कि हम कितने भाग्यशाली हैं कि खुद गॉड ज्ञान का सागर आकर ब्रह्मा मुख द्वारा हमें ये ज्ञान दे रहे हैं और हमें मास्टर गॉड बना रहे हैं, जिसको ही गीता का भगवान कहा जाता है। भगवान तो एक है, कोई देवता या मनुष्य भगवान नहीं हो सकता। अब गॉडेस ऑफ नॉलेज है तो कौन सी नॉलेज होगी? हम्म, राजयोग की। कौन सी है ये नॉलेज? राजयोग की। इस सहज राजयोग की नॉलेज से गॉडेस ऑफ नॉलेज सरस्वती ही फिर गॉडेस ऑफ लक्ष्मी बनती है। कितना महान है ये ज्ञान। एक एक बाबा के वर्जन हीरे तुल्य हैं, अमूल्य हैं। इस सहज राजयोग की नॉलेज से गॉडेस ऑफ नॉलेज सरस्वती ही गॉडेस ऑफ लक्ष्मी बनती है। गॉडेस ऑफ नॉलेज की महिमा है तो ज़रूर बच्चों की भी है, क्योंकि हम भी उसी गॉड द्वारा नॉलेज ले रहे हैं। प्रजापिता की सब संतान ठहरे, मम्मा की संतान नहीं कहेंगे। प्रजापिता ब्रह्मा के मुख कमल की यह है संतान। शिव बाबा ब्रह्मा मुख कमल से हमें कहते हैं कि हम बाबा के बच्चे हैं और हम भी बाबा को स्वीकार करते हैं कि आप हमारे हो।
तुम सब ईश्वरीय संतान निश्चय करते हो। ईश्वर बाप कहते हैं मैं बच्चों के ही सम्मुख होता हूं, वो ही मुझे जानते हैं। तो जगत अम्बा है गॉडेस ऑफ नॉलेज। यह सहज राजयोग की नॉलेज है, न कि शास्त्रों की। गॉड ने इनको नॉलेज दी और यह गॉडेस कहलाई। जगत अम्बा तो माता ठहरी। फिर दूसरे जन्म में गॉडेस ऑफ वेल्थ लक्ष्मी बनती है, जिससे मनुष्य भीख मांगते हैं, मांगते हैं ना लक्ष्मी से, है ना, हमें धन दे दो। तो बाबा कहते हैं तो सिद्ध हुआ बाप द्वारा जगत अम्बा को राजयोग का वर्षा मिलता है, उनको गॉडेस ऑफ नॉलेज कहा जाता है। हम्म, तो बाबा कहते नॉलेज सोर्स ऑफ इनकम है। यह है सच्ची कमाई। ये जो अभी हम कर रहे हैं ये है सच्ची कमाई जो सच्चे बाप द्वारा होती है। इस ज्ञान को धारण करने से हम भी हेल्दी वेल्दी हैप्पी बन जाते हैं, है ना। तो knowledge is source of income. तुम अब नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार सच्ची कमाई कर रहे हो, सब कर रहे हैं, परंतु नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार, जितना और उतना। अगर पढ़ाई नहीं करते तो उनकी सच्ची कमाई नहीं होगी। संग ठीक नहीं होगा तो पढ़ नहीं सकेंगे, उन्नति नहीं होगी। संग तारे कुसंग बोरे यानी डुबोए। संग खराब होगा, पढ़ेंगे नहीं तो नापास हो पिछाड़ी में बैठे रहेंगे। ऐसे होता है ना, टीचर जानता है इनका क्या कारण है, बाप नहीं जानता है। टीचर को सब पता होता है कि किसके संग में बच्चा रहता है जिसके कारण कम पढ़ता है या नहीं पढ़ता है ना। तो बाप नहीं जानता है। हाँ, इतना बाप जरूर समझेगा कि पढ़ाई कम की है, जरूर खराब संग है जिसके कारण नापास हो पड़ते हैं। इतना तो पिता समझ जाते हैं। समझो आपस में प्यार है, हम्म, दोनों नहीं पढ़ते हैं, ऐसा हो जाता है ना स्कूल में कॉलेज में भी आजकल। तो एक दो को रसातल में पहुंचा देंगे।
कोई भी अट्रैक्शन होगी आपस में, कोई नाम रूप में फंसे होंगे तो एक दूसरे को फंसा देंगे, दोनों रसातल में चले जाएंगे। तो बाबा कहते हैं, बाप समझते हैं कि यह पढ़ते नहीं, इनको अलग करना चाहिए। पढ़ाई बगैर मनुष्य को कहा जाता है बेसमझ। पढ़ते हैं तो कहेंगे समझदार। भगवान की मत पर नहीं चलते तो कहा जाएगा यह सौतेला बच्चा है, परंतु वह अर्थ को नहीं जानते हैं। सौतेला मातेला, इसका यथार्थ अर्थ क्या है दुनिया वाले नहीं जानते हैं। हम्म, तुम जानते हो। कोई नहीं पढ़ते हैं तो फिर पतित के पतित ही रह जाएंगे। बाबा के बनते हैं फिर पढ़ते नहीं हैं तो फिर पावन नहीं बन पाएंगे ना। नापास हो भागंती हो जाएंगे। बाप कहते हैं अहो रावण, तुम हमारे बच्चों को भी हप कर जाते हो। हम्म, कितना शक्तिशाली हो। बच्चे शैतान की मत पर चल पड़ते हैं, श्रीमत पर नहीं चलते हैं। अपने साथ प्रण करना चाहिए। क्या प्रण करना है? कदम कदम हम बाबा की मत पर चलेंगे। सभी प्रण करेंगे कि हम कदम कदम बाबा की मत पर चलेंगे। जो श्रीमत पर नहीं चलते उनको आसुरी मत वाला कहेंगे। बाबा समझ जाते हैं यह इतना ऊंच पद पा नहीं सकेगा, इसको समझा नहीं सकेगा, तो कहेंगे रावण के वश है, योग नहीं है जो बुद्धि शुद्ध हो जाए। बुद्धि का योग भी चाहिए। ईश्वरीय बच्चों की चलन बड़ी रॉयल होनी चाहिए। बुद्धि का योग चाहिए, चलन रॉयल होनी चाहिए। जमते जाम यानी जन्म लेते ही होशियार राजा तो कोई हो नहीं सकता ना, पुरुषार्थ करना पड़ता है इसके लिए। इस कारण बाबा कहते हैं पांच विकार रूपी रावण पर जीत पानी है श्रीमत पर। जो श्रीमत पर नहीं चलते तो बाबा कह देते यह आसुरी मत पर है। फिर उसमें कोई पाँच परसेंट श्रीमत पर चलते, कोई दस परसेंट चलते, वह भी हिसाब है। हम्म, तो जितना और उतना, जितना चलेंगे उतना ऊंच पद पाएंगे, नहीं तो फिर छोटा पद पा लेंगे।
तो जगत अम्बा एक ही है। जगत अम्बा है ब्रह्मा मुख वंशावली सरस्वती। यह उनका पूरा नाम है। सरस्वती को ही सितार देते हैं। भक्ति मार्ग में दिखाते हैं ना, माँ सरस्वती के हाथ में वीणा होती है। यह है गॉडेस ऑफ नॉलेज। जरूर उनकी संतान भी होंगे, उनको भी तंबूरा होना चाहिए। यानी हमें भी ऐसे ही वो ज्ञान सितार है ना, तो हमारे पास भी ज्ञान धारण होना चाहिए ना। तो वो सितार प्रतीकात्मक रूप है। तो वही बाबा कहते हैं कि तो उनको भी तंबूरा होना चाहिए। देखो झाड़ में यह सरस्वती बैठी है। झाड़ का चित्र दिखाते हैं ना, तो जड़ों में जगदम्बा सरस्वती आदि देवी आदि देव दोनों बैठे हैं। राजयोग सीख रही है। फिर यह जाकर लक्ष्मी बनती है, गॉडेस ऑफ वेल्थ। फिर तने में दिखाते हैं, इसमें हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस सब आ जाती है। यह तो सिवाय परम पिता परमात्मा की कोई दे ना सके। हेवनली गॉड फादर वह है। अब देखो मम्मा सर्विस कर रही है, साकार मुरली है ना, इसलिए बाबा कह रहे हैं देखो मम्मा सर्विस कर रही है। समझो कहाँ मम्मा को निमंत्रण दे, तो पहले मम्मा के ऑक्यूपेशन को जाने, पहले नॉलेज चाहिए यह कौन है। दुनिया तो नहीं जानती। कहते हैं श्री कृष्ण को गाली मिली, परंतु यह तो हो नहीं सकता, इम्पॉसिबल है। सबसे जास्ती गाली खाने वाला है शिव बाबा, है ना। सेकंड नंबर में गाली खाने वाला है ब्रह्मा। श्री कृष्ण और ब्रह्मा एक ही आत्मा है ना, परंतु श्री कृष्ण को गाली दे ना सके, वो तो सतयुग का पहला प्रिंस है, पवित्र आत्मा है। मनुष्यों को यह पता नहीं कि सरस्वती गॉडेस ऑफ नॉलेज भविष्य में राधे बनती है। ये सारे राज बाबा अभी हमें बताते हैं। स्वयंवर बाद लक्ष्मी बनती है, गॉडेस ऑफ वेल्थ, उनमें हेल्थ, वेल्थ, हैप्पी सब आ जाता है। तुमको समझाने का बड़ा नशा चाहिए। मम्मा कौन है यह समझाना पड़े ना। यह है सरस्वती, ब्रह्मा की बेटी मुखवंशावली।
भारतवासी कुछ भी जानते नहीं, बातें करते हैं, पूजा करते हैं, आरती करते हैं, व्रत भी रखते हैं, परंतु जानते नहीं है कि जगदम्बा कौन है, माँ लक्ष्मी कौन है। नॉलेज है नहीं, अंधश्रद्धा बहुत है। ब्लाइंड फेथ में भारतवासी बहुत हैं। पूजा किसकी करते हैं यह भी नहीं जानते। क्रिश्चियन अपने क्राइस्ट को जानते हैं, हुँ? सिख लोग जानते हैं कि गुरु नानक ने सिख धर्म स्थापन किया, अपने धर्म स्थापक को जानते हैं। सिर्फ भारतवासी हिंदू नहीं जानते। इतने सारे देवी देवताओं की पूजा करते हैं, कौन थे, कैसे थे, कब आए, क्या प्राप्ति कराते हैं, कुछ नहीं जानते। अंधश्रद्धा से पूजा करते रहते हैं। ऑक्यूपेशन का कुछ भी पता नहीं है। कल्प की आयु बड़ी करने से कुछ भी समझते नहीं। इस्लामी, बौद्धि आदि बाद में आए हैं, उन्हों के आगे जरूर यह देवताएं होंगी, उनसे पहले देवताएं होंगे, उन्हों का भी इतना समय होगा। इतने और सब धर्मों को आधा कल्प लगता है, तो इस एक धर्म को भी आधा कल्प देना पड़े। लाखों वर्ष तो कह नहीं सकते। तुम जगत अम्बा के मंदिर में जाकर समझाएंगे इस गॉडेस ऑफ नॉलेज को, यह नॉलेज किसने दी। ऐसे तो नहीं कहेंगे श्री कृष्ण ने जगदम्बा को नॉलेज दी, ऐसे तो नहीं कहेंगे, परंतु यह भी समझा वह सकेंगे जिनकी प्रैक्टिस अच्छी है। नॉलेज तो हम सभी सुनते हैं, परंतु सुनाने की प्रैक्टिस करनी पड़ती है। कोई कोई को तो देह अभिमान बहुत है, हुँ? बहुत देह अभिमान है, सोचते हैं कि हम समझाएं कैसे, है ना, कोई ऐसा ना हो लोग क्या सोचेंगे, ऐसे मन में आता है, है ना। कोई ना कोई मित्र संबंधी आदि याद पड़ते रहते हैं। बाप कहते हैं औरों को याद करेंगे तो क्या होगा, तो मेरी याद भूल जाएंगे। तुम गाते भी हो और संग तोड़ एक संग जोड़ेंगे। गाते हैं ना, मेरा तो एक दूसरा ना कोई। वह तो अब यहाँ बैठे हैं। बाबा हम आपके हैं, आपकी मत पर चलेंगे, ऐसा कोई कर्म नहीं करेंगे जिसमें नाम बदनाम हो। बहुत बच्चे ऐसे ऐसे काम करते हैं जिससे नाम बदनाम होता है।
जब तक कोई समझे तब तक गाली देते रहते हैं। जब तक किसी को समझ नहीं आती तब तक गाली देते रहते हैं। कैसे गाली देते हैं? परमात्मा को सर्वव्यापी कह देते हैं, है ना, ठिक्कर भित्तर में कह देते हैं। ये नहीं सोचते कि हम गाली दे रहे हैं, अपने हिसाब से तो महिमा ही कर रहे होते हैं, परंतु वास्तविकता में गाली दे रहे होते हैं क्योंकि ज्ञान नहीं है। तो बाबा कहते हैं कि बहुत बच्चे ऐसे ऐसे काम करते हैं जिससे नाम बदनाम होता है। जब तक कोई समझे तब तक गाली देते रहते हैं। नाम भी तो बाला हुआ है। अहो प्रभु तेरी लीला गाई है ना, कहते हैं ना, हे भगवान तेरी लीला न्यारी है। परंतु बच्चे समझ सकते हैं और कोई जानते नहीं भगवान की क्या लीला है, ये तो बच्चे ही समझ सकते हैं। बाप कहते हैं बच्चे मैं तो निष्काम सेवा करता हूँ, अपकारियों पर भी उपकार करता हूँ। हमने बाबा की निंदा की, परंतु फिर भी बाबा हम पर कितना उपकार करते हैं। भारत को ही सोने की चिड़िया बनाता हूँ, नंबर वन उपकार करने वाला हूँ। बाबा नंबर वन उपकार करते हैं। परंतु मनुष्य मुझे सर्वव्यापी कह बहुत गाली देते हैं, सब जगह बाबा ऐसे कह देते हैं। मैं तो तुम बच्चों को नॉलेज देता हूँ, तो इस ज्ञान यज्ञ में आसुरी संप्रदाय के विघ्न बहुत पड़ते हैं। बाप तो समझाते हैं, जो बच्चे अच्छी तरह नहीं समझते हैं उनके कारण ही किचड़ा पड़ता है, पूरी तरह समझ नहीं पाते हैं, तो अधूरा ज्ञान होता है तो उनके कारण फिर बाबा का नाम बदनाम होता है, ग्लानि कराते हैं। कई बच्चे तो बहुत अच्छी सर्विस करते हैं, कई डिसर्विस भी करते हैं। एक तरफ कई कंस्ट्रक्शन करते हैं तो एक तरफ फिर डिस्ट्रक्शन भी करते हैं, क्योंकि ज्ञान नहीं है, अनजाने में कर देते हैं। यह सूर्यवंशी चंद्रवंशी राजधानी स्थापन हो रही है, तो सब नंबरवार हैं, जितना और उतना है। जो पूरी रीति नहीं समझते हैं उनको समझाना है। तरस तो पड़ता है ना, क्योंकि अनजाने में अपना ही पद गवा रहे हैं, बाबा की ग्लानि करा रहे हैं, तो वह कहते समझाना तो पड़ता है ना, तरस पड़ता है। बाप का बनकर और वर्षा नहीं लिया तो वह क्या काम का रहा।
बाप मिला है तो पूरा पुरुषार्थ कर वर्षा लेना है। श्रीमत पर चलना चाहिए। ऐसा कर्तव्य नहीं करना है जिससे बाप की ग्लानि हो। कोई भी ऐसा काम नहीं करना, हमेशा अपने पर ध्यान रखना है। हमारा हर एक कर्म बाबा की प्रत्यक्षता करा रहा है, है ना। सब लोग जब हमें देखेंगे तो यही कहेंगे ना कि देखो ये तो ब्रह्मा कुमारियां हैं, तो ब्रह्मा बाबा का, शिव बाबा का नाम बाला करना है ना। तो कोई भी ऐसा कर्तव्य नहीं करना है जिससे बाप की ग्लानि हो। बाप जानते हैं काम क्रोध यह महाशत्रु है, यह नाक कान से पकड़ते रहते हैं। कहाँ कहाँ से आते हैं? नाक कान से। कोई कुछ सुना देता है, है ना, सुन लेते हैं, अंदर ले जाते हैं, तो पकड़ते रहते हैं। यह तो होगा, उनसे पार जाना है। कोई तो नाम रूप में फंस पड़ते हैं। सब बच्चे तो एक जैसे नहीं होते। बाप फिर भी सावधान करते हैं। क्या कहते हैं? खबरदार रहना। क्या कहते हैं बाबा? खबरदार रहना, अटेंशन रखो अपने ऊपर। बिल्कुल ऐसे अकर्तव्य कार्य कर अगर निंदा कराएंगे तो पद भ्रष्ट हो पड़ेंगे। रुस्तम के साथ माया भी रुस्तम हो लड़ती है, बिल्कुल बराबरी का मुकाबला करती है। बाप को याद करते करते माया का तूफान कहाँ ले जाता है। बस एक संकल्प की बात होती है, थोड़ा सा मन विचलित हुआ तो बिल्कुल योग टूट जाता है और फिर कहाँ का कहाँ चले जाते हैं। तो बाबा कहते हैं बच्चे कोई सच बताते नहीं हैं, राय भी नहीं लेते हैं। अविनाशी सर्जन से कुछ भी छिपाना नहीं है ना। देह अभिमान होता है ना तो बताते नहीं है। तो हमें क्या करना है? बताना है, राय लेनी है, कुछ भी छिपाना नहीं है। अगर बताते नहीं हैं तो और ही गंदे हो जाते हैं। ऐसे नहीं बाबा जानी जाननहार है, सब समझते हैं। भक्ति में भी ऐसे ही करते थे ना, भगवान तो सब जानते हैं, परंतु नहीं, बाबा चाहते हैं कि हम जो कुछ भी अंदर चल रहा है बिल्कुल सच्चाई सफाई से बाबा के आगे रखें। तो बाबा कहते हैं नहीं, तुम जो अवज्ञा करते हो वह आकर बताओ। शिव बाबा मेरे से यह भूल हुई है, क्षमा चाहता हूँ। क्षमा नहीं लेते तो भूलें होती रहेंगी। गोया अपने सिर पर पाप चढ़ाते रहते हो।
बाप तो समझाते हैं, कल्प कल्पांतर के लिए अपने पद को भ्रष्ट ना करो। अगर अभी ऊंच पद नहीं बनाएंगे तो कल्प कल्पांतर ऐसा हाल होगा। यह नॉलेज है। बाबा जानता है कल्प पहले मुआफिक राजाई स्थापन हो रही है, तो बाबा के विकल्प नहीं चलते, क्योंकि बाबा जानते हैं जैसे कल्प पहले राजाई स्थापन हुई थी, जो पद जिसने पाया था वैसा ही पुरुषार्थ कर रहे हैं। बाप दादा जास्ती समझ सकते हैं। हम्म? यह फिर भी मुरब्बी बच्चा है। माताओं की महिमा बढ़ानी है। माताओं को आगे रखा जाता है। गोपों को समझाते हैं, उनको आगे ले आओ। गोप भी बहुत सर्विस कर सकते हैं। चित्र लेकर समझाओ, ऊंच ते ऊंच यह भगवान है। फिर है त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु शंकर, ऐसे ऐसे समझाना है। उनमें भी ऊंच कौन है, किसका नाम है? सब कहेंगे प्रजापिता ब्रह्मा, हम्म, जिसके द्वारा वर्षा मिलता है। शंकर व विष्णु को पिता नहीं कहेंगे, ब्रह्मा बाबा कहेंगे ना, विष्णु बाबा शंकर बाबा तो नहीं कहेंगे, है ना। उनसे कोई वर्षा नहीं मिलता है। प्रजापिता ब्रह्मा इनको कहा जाता है, इनसे क्या वर्षा मिलता है? हम्म, ब्रह्मा है शिव बाबा का बच्चा। शिव बाबा है ज्ञान का सागर, हेवन स्थापन करने वाला। तो जरूर हेवन के लिए शिक्षा मिलती है। यह राजयोग के लिए मत है। ब्रह्मा द्वारा बाप श्रीमत देते हैं। यह है देवता बनने के लिए। Brahma Kumari Sushri Lakshmi, goddess of wealth. वह ब्राह्मण, वह देवी देवता। निराकारी दुनिया में सब आत्माएं हैं। बच्चों को समझाते तो बहुत हैं, परंतु समझने वाले कोई समझे। मनुष्य तो ब्लाइंड फेथ से संन्यासी गुरु के फॉलोअर्स बनते हैं, उनसे क्या मिलेगा? हम्म, यह भी नहीं जानते हैं। टीचर तो फिर भी जानते हैं कि पदवी पाएंगे, उन गुरुओं से क्या मिलेगा ये पता नहीं है। स्कूल के टीचर जो पढ़ा रहे हैं उससे क्या मिलेगा वो तो फिर भी पता है। बाकी जिसके फॉलोअर्स बनते हैं उनसे क्या प्राप्ति है, कुछ भी नहीं जानते।
यह है अंधश्रद्धा, इसलिए कहेंगे अंधश्रद्धा, ब्लाइंड फेथ। फॉलोअर्स तो है ही नहीं, वैसे भी फॉलो थोड़ी ना करते हैं, शिष्य बन जाते हैं परंतु गुरु को फॉलो नहीं करते, पवित्र थोड़ी बनते हैं। न वह बनाते और न तुम उनके जैसे बनते हो। एम ऑब्जेक्ट क्या है कुछ भी नहीं जानते।
अच्छा मीठे मीठे सिक्के दे रूहानी बच्चों पे रूहानी बाप दादा का दिल जान सको प्रेम से नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार याद प्यार और गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, पहला, संग दोष से सदा बचे रहना है। सच्ची पढ़ाई पढ़कर सच्ची कमाई का स्टॉक जमा करना है। दूसरा, कदम कदम पर बाबा की श्रीमत पर चलेंगे, यह अपने साथ प्रण करना है। हम्म? आज का वरदान है सर्व फरियादों के फाइल को समाप्त कर फाइन बनने वाले कर्म योगी भव। कैसे बनेंगे कर्मयोगी? जब सर्व फरियादों के फाइल को समाप्त करके फाइन बनेंगे। जैसे आत्मा और शरीर कंबाइंड है तो जीवन है, ऐसे कर्म और योग कंबाइंड हो। हम्म? कर्म और योग, ऐसे ना हो कर्म अलग कर रहे हैं फिर फ्री होकर योग कर रहे हैं, नहीं, कर्म के साथ साथ कनेक्शन जुटा रहे। दो तीन घंटा योग लगाने वाले योगी नहीं, लेकिन योगी जीवन वाले, उनका योग स्वतः और सहज होता है। उनका योग टूटता ही नहीं जो मेहनत करनी पड़े। उन्हें कोई भी फरियाद करने की आवश्यकता नहीं। याद में रहने से सब कार्य स्वतः सफल हो जाते हैं। फाइन बनने वाले के सब फाइल खत्म हो जाते हैं, क्योंकि योगी जीवन सर्व प्राप्तियों की जीवन है। स्लोगन है, हर समय करावनहार बाप याद रहे तो निरंतर योगी बन जाएंगे। सदा क्या याद रहे? करण करावनहार शिव बाबा मुझसे करा रहे हैं।
बोल रही हूँ उसकी डायरेक्शन पर, देख रही हूँ उसकी डायरेक्शन पर, कर रही हूँ उसकी डायरेक्शन पर, उसकी शक्तियों से उसके गुण धारण कर। हमेशा ऐसे करण करावनहार याद रहे तो निरंतर योगी बन जाएंगे। और आज क्या होमवर्क करेंगे, कौन सा स्वमान याद रखेंगे, हम कौन हैं? आज बाबा ने कितना बढ़िया स्वमान दिया, हम सब कौन हैं? मास्टर गॉड हैं, है ना। जो नॉलेज shiv baba स्वयं आकर इस सृष्टि पर देते हैं, वो धारण करने का, उसे सुनने का सौभाग्य हम आत्माओं को मिला है और उसे धारण करके हम भी उनके समान बन जाते हैं, मास्टर गॉड, है ना। तो इस स्वमान को स्मृति में रखकर कर्म में भी आएंगे और योग में भी रहेंगे। तो कभी भी कोई भी बाबा की निंदा कराने वाला कार्य हो ही नहीं सकता, कर्म विकर्म बन ही नहीं सकता। तो याद रखेंगे। अच्छा, ओम शांति। अभी दो मिनट बैठते हैं बाबा की याद में।
तुम सा हसीन बाबा, तुम सा हसीन बाबा, कोई नहीं जहां में, कोई नहीं जहां में। तुमने हसीन बनाया, तुमने हसीन बनाया हमको भी इस जहां में, हमको भी इस जहां में। तुम सा हसीन बाबा कोई नहीं जहां में, कोई नहीं जहां में। तुम सा हसीन बाबा। सूरज या चांद किससे, सूरज या चांद किससे तुलना करूं तुम्हारी, तुलना करूं तुम्हारी। रचता है तू सभी का, रचता है तू सभी का, रचना है सब तुम्हारी, रचना है सब तुम्हारी। तू है जहां से न्यारा, तू है जहां से न्यारा, उपमा नहीं जहां में, उपमा नहीं जहां में, तुम सा हसीन बाबा। नजरें पड़ी जो तुम पर, नजरें पड़ी जो तुम पर, हटने का नाम ना ले, हटने का नाम ना ले। पलकों के डाल पर दे, पलकों के डाल पर दे, दिल में कहीं छिपा ले, दिल में कहीं छिपा ले, खो जाए तुझ में बाबा, खो जाए तुझ में बाबा, लौटे ना इस जहां में, लौटे ना इस जहां में, तुम सा हसीन बाबा। माशूक प्यारा है तू, माशूक प्यारा है तू, आशिक है सारी दुनिया, आशिक है सारी दुनिया। तू प्यार का समंदर, तू प्यार का समंदर, हम तो तुम्हारी नदियां, हम तो तुम्हारी नदियां, तुझ में समा के बाबा, तुझ में समा के बाबा, तुझ सा बने जहां में, तुझ सा बने जहां में, तुम सा हसीन बाबा। ये प्यार है रूहानी, ये प्यार है रूहानी, दुनिया क्या जाने इसको, दुनिया क्या जाने इसको। है इश्क ये हकीकी, है इश्क ये हकीकी, इसकी खबर है किसको, इसकी खबर है किसको। पल भर का वह भी झूठा, पल भर का वह भी झूठा है प्यार इस जहां में, है प्यार इस जहां में। तुम सा हसीन बाबा कोई नहीं जहां में, कोई नहीं जहां में। तुमने हसीन बनाया, तुमने हसीन बनाया हमको भी इस जहां में, हमको भी इस जहां में। तुम सा हसीन बाबा, तुम सा हसीन बाबा, तुम सा हसीन बाबा, तुम सा।